अब डिस्ट्रिक्ट मैनेजर ने रिश्वत लेने का एक नया तरीका निकाला है, वो डायरेक्ट आपसे रिश्वत नहीं लेते हैं, वो आपका इंश्योरेंस करते हैं और इंश्योरेंस केवल रिश्वत लेने का एक तरीका है और कुछ नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने 30 मार्च को अपनी CSC id के लिए अप्लाई किया था और 2 मई यानी एक महीने के अंदर मेरी जो CSC id है वो अप्रूव हो गई थी। और जब मैंने CSC id के लिए अप्लाई किया था मेरे पास में कोई भी CSC सेंटर नहीं था, लेकिन उसके बाद भी मैंने अपनी CSC id केवल एक महीने में अप्रूव करा ली थी। दोस्तों दो तीन दिनों से मेरे पास में आप सभी के लगातार अलग अलग कॉमेंट आ रहे हैं और कुछ भाइयों ने तो मुझे पर्सनली इंस्टाग्राम पर मैसेज भी किया है। तो यहाँ पे कुछ भाइयों का कहना यह है कि भाई हमने CSC id के लिए अप्लाई कर दिया है, लेकिन फिलहाल हमारे पास में CSC सेंटर नहीं है, तो क्या हमारी CSC id approve हो जाएगी या फिर हम किस तरीके से अपनी CSC id को अप्रूव करा सकते हैं। और कुछ भाइयों का कमेंट ये था कि भाई हमने लगभग एक साल पहले CSC id के लिए अप्लाई किया था या फिर आठ महीने पहले CSC id के लिए अप्लाई किया था, लेकिन अभी तक हमारी CSC id approve नहीं हुई है, तो कैसे हम अपनी CSC id को अप्रूव करा सकते हैं। और कुछ भाइयों का कमेंट ये था कि भाई हमारा जो डिस्ट्रिक्ट मैनेजर है वो हमसे पैसे की डिमांड कर रहा है, यानी कि वो हमसे रिश्वत मांग रहा है, तो क्या हमें उसको रिश्वत देनी चाहिए और अगर हम रिश्वत दे देते हैं तो कितने दिन के बाद हमारी जो CSC id है वो अप्रूव हो जाएगी। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इन सभी सवालों के जवाब देने वाला हूं। आज मैं आपके साथ अपनी स्टोरी शेयर करने वाला हूं कि कैसे मैंने केवल एक से डेढ़ महीने के अंदर अपनी CSC id को अप्रूव किया था। और मैं गारंटी लेता हूं कि अगर आप ये वीडियो एंड तक देख लेते हैं या फिर जो स्टोरी मैं आपके साथ में शेयर करने वाला हूं अगर आप उसको ध्यान से समझ लेते हैं तो आपके जितने भी डाउट है, जितने भी आपके मन में सवाल है वो सभी क्लियर हो जाएंगे। और जो तरीका मैंने फॉलो किया था अपनी CSC id को अप्रूव कराने के लिए, अगर आप भी वही सेम तरीका फॉलो करते हैं तो आपकी भी जो CSC id है वो केवल एक से डेढ़ महीने के अंदर या फिर ज़्यादा से ज़्यादा दो महीने के अंदर अप्रूव हो जाएगी। तो मैं फिर से कह रहा हूं कि ये वीडियो आपको एंड तक देखनी है, क्योंकि अगर आप ये वीडियो एंड तक नहीं देखोगे तो फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज करोगे और फिर से यार वही सेम मैसेज देख करके थोड़ी सी इरिटेटिंग हो जाती है। अगर आप ये वीडियो एंड तक देख लेते हैं तो आपको दोबारा सवाल पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो भाई कहानी की शुरुआत होती है तेरह फरवरी 2022 को। तेरह फरवरी 2022 को मुझे पता चलता है कि मेरा एक दोस्त है जो कि मेरे डिस्ट्रिक्ट में एक CSC सेंटर चला रहा है। तो मैंने सोचा कि भाई क्यों ना इसके पास में कॉल किया जाए, क्योंकि मुझे CSC सेंटर लेना था। तो मैंने चौदह फरवरी 2022 को उसके पास में कॉल किया और उसको मैंने बोला कि भाई मुझे CSC सेंटर लेना है, CSC सेंटर अपने गांव में ओपन करना है, लेकिन मेरे गांव में ऑलरेडी तीन CSC सेंटर है, तो क्या मैं CSC सेंटर ओपन कर सकता हूं, और अगर मैं कर सकता हूं तो क्या प्रोसेस होता है, कैसे CSC सेंटर ओपन किया जाता है, उसके बारे में मुझे कंप्लीट एकदम डिटेल से बताओ। तो भाई उसने मुझे बताया कि पहले आपको एक टीसी सर्टिफिकेट लेना होगा और टीसी सर्टिफिकेट लेने के लिए पहले आपको टीसी का रजिस्ट्रेशन करना होगा और रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको एक एग्जाम देना होगा और जैसे आप उस एग्जाम को पास कर लेते हैं तो आपको टीसी सर्टिफिकेट मिल जाएगा और जैसे आपको टीसी सर्टिफिकेट मिल जाता है उसके बाद आपको CSC id के लिए अप्लाई कर देना है और अप्लाई करने के बाद आपको अपने डीएम को कॉल करना है और जैसे आप डीएम को कॉल करोगे तो वो आपसे कुछ डिटेल्स लेगा आपकी, उनको आपको दे देनी है। उसके बाद आपका जो डीएम होगा वो आपके सेंटर पर विजिट करेगा और उसके बाद वो आपसे आपके डॉक्यूमेंट की हार्ड कॉपी लेगा। उसके बाद आपकी जो CSC है वो लगभग एक से दो महीने के अंदर अप्रूव हो जाएगी। लेकिन मेरे दिमाग में एक सवाल आया कि भाई ये जो प्रोसेस भाई ने मुझे बताया है ये तो पूरा सरकारी प्रोसेस है, और सरकारी प्रोसेस इतना आसानी से कैसे निपट सकता है कि बिना ले दे हमारा जो काम है वो कंप्लीट हो जाए। मतलब यहाँ से हम CSC id के लिए अप्लाई करें और वहां से हमें दो महीने के अंदर हमारी CSC id मिल जाए, बिना ले दे ऐसा कैसे हो सकता है। तो मैंने उससे पूछ लिया कि क्या हमें डीएम को कोई रिश्वत देनी पड़ेगी, क्या डीएम को पैसा वैसा देना पड़ता है। तो उसने मुझे दबी आवाज में बताया कि हाँ भाई डीएम को पैसा देना पड़ता है, जब तक आप डीएम को पैसा नहीं दोगे तब तक आपकी CSC id approve नहीं होगी, तो आपको डीएम को पैसा देना ही पड़ेगा। तो फिर मैंने उससे पूछा कि भाई डीएम को कितना पैसा देना पड़ता है और आपने कितना पैसा दिया है। तो उसने मुझे बताया कि भाई मैंने लगभग बारह हजार रुपये दिए थे और बारह हजार रुपये देने के बाद ही मेरी CSC id approve हुई थी, और आपको भी लगभग दस बारह हजार रुपये या फिर पंद्रह हजार रुपये देने पड़ेंगे तभी आपकी CSC id approve होगी। जैसे उसने मुझे ये सब बताया तो मैं पूरा गेम समझ गया कि भाई सारा खेल पैसे का है, अगर आपके पास में पैसा है तो आप बहुत ही आसानी से अपना एक CSC सेंटर ओपन कर सकते हैं। लेकिन मेरे पास में पैसा नहीं था, उसके बाद भी मैंने 21 फरवरी 2022 को अपने टीसी सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई कर दिया और अप्लाई करने के लगभग पाँच से छः दिनों के बाद मैंने अपना एग्जाम दिया और फाइनली पहले ही अटेम्प्ट में मैंने अपना जो एग्जाम है उसको पास कर लिया। एग्जाम पास करने के बाद मुझे टीसी सर्टिफिकेट मिल गया और टीसी सर्टिफिकेट मिलने के लगभग एक महीने बाद यानी कि 30 मार्च 2022 को मैंने CSC id के लिए अप्लाई किया और अप्लाई करने के दो दिन बाद मैंने अपने डीएम को कॉल किया कि सर मैं एक CSC सेंटर ओपन करना चाहता हूं, मेरा नाम हिमांशु कुमार है और मैंने CSC id के लिए अप्लाई कर दिया है, तो प्लीज़ आप मेरी जो CSC id है उसको अप्रूव कर दीजिए। तो उन्होंने कहा कि भाई मुझे आपके सेंटर पे आना पड़ेगा और पाँच से छः दिनों के बाद मैं आपके सेंटर पर विजिट करूंगा। तो मैंने कहा ठीक है सर आप सेंटर पे आ जाना, लेकिन मेरे पास में कोई भी CSC सेंटर नहीं था। तो वो लगभग पाँच से छः दिनों के बाद मेरे सेंटर पर आए, यानी कि मेरे घर पे आए। तो उन्होंने सबसे पहले मुझसे कहा कि भाई आप मुझे अपना सेंटर दिखाओ। तो मैंने कहा कि सर मेरे पास में फिलहाल CSC सेंटर नहीं है, मेरे पास में एक कमरा था, मैंने वो कमरा दिखाया कि सर इसी में मैं अपना CSC सेंटर ओपन करना चाहता हूँ, मेरे पास में कंप्यूटर वगैरह सारी चीज़ है, बट अभी मेरे पास में CSC सेंटर नहीं है, मतलब मैंने अपना CSC सेंटर नहीं बनाया है। तो उन्होंने मुझसे कहा कि भाई जब तक आप CSC सेंटर नहीं बनाओगे तो तब तक आपको CSC id नहीं मिलेगी। तो मैंने कहा कि सर CSC सेंटर कैसे बनाना है, कौन-कौन सी चीज़ें, बेसिक चीज़ें कौन-कौन सी होनी चाहिए CSC सेंटर पर। तो उन्होंने मुझसे कहा कि आपके सेंटर पर एक टेबल होनी चाहिए, एक कंप्यूटर होना चाहिए, एक प्रिंटर होना चाहिए, फिंगरप्रिंट डिवाइस होनी चाहिए और आपके सेंटर की ब्रांडिंग होनी चाहिए। और ये सारी चीज़ें मैं आपको पिछली वीडियो में बता चुका हूं। तो मैंने बोला कि ठीक है सर, सात दिन के अंदर अंदर मैं अपना पूरा CSC सेंटर तैयार कर दूंगा। तो उन्होंने मुझसे बोला कि मैं दोबारा मैं आपके सेंटर पर नहीं आऊंगा, तो आपको क्या करना है, आपको अपने सेंटर की एक फोटो खींच के मुझे व्हाट्सएप पर शेयर कर देनी है। मैंने बोला ठीक है सर, मैं सात दिन के अंदर अंदर अपने जो सेंटर है उसको बना के उसकी जो फोटो है वो आपको व्हाट्सएप पर सेंड कर दूंगा। तो उन्होंने मुझसे बोला कि आप अपने जो डॉक्यूमेंट है जो मैंने आपको बोला था वो डॉक्यूमेंट आप मुझे सबमिट कर दो। तो मैंने उनको जो अपने बेसिक डॉक्यूमेंट है, अब डॉक्यूमेंट कौन कौन से सबमिट करने होते हैं ये इस पर भी मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, उस वीडियो का लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही मिल जाएगा। तो मैंने अपने जो भी डॉक्यूमेंट थे, आधार कार्ड, पैन कार्ड और जो पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट होता है और जो टीसी सर्टिफिकेट की फोटोकॉपी होती है, वो सभी मैंने अपने डिस्ट्रिक्ट मैनेजर को सबमिट कर दिए। अब मुझे पता था कि जब तक डिस्ट्रिक्ट मैनेजर की जेब में पैसा नहीं जाएगा तब तक CSC आईडी अप्रूव नहीं होगी। और यही वो गलती है जो आप सभी कर देते हैं। मैंने ये गलती नहीं की, मैंने उनको तुरंत ही पूछ लिया कि सर आप मुझे पैसा वैसा बताइए कि पैसा आपको कितना देना है, कितना पैसा मुझे मतलब आपको देना पड़ेगा मेरी जो CSC id approve कराने के लिए। तो उन्होंने मुझसे बोला कि नहीं यार कोई पैसा नहीं देना पड़ता। मैंने बोला कि नहीं सर आप खुल के बताइए, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, आप मुझे बताइए कि कितना पैसा आपको देना पड़ेगा CSC id approval के लिए। तो उन्होंने मुझे एकदम खुल के बताया कि भाई देखो वैसे तो हम पंद्रह हज़ार भी लेते हैं, बारह हज़ार भी लेते हैं, दस हज़ार भी लेते हैं, आप एक काम करो आप मुझे चार हज़ार रुपये दे दो और आपकी जो CSC id है वो बीस दिनों के अंदर अप्रूव हो जाएगी। तो मैंने उनसे बोला कि सर फिलहाल मेरे पास में चार हज़ार रुपये नहीं है, मेरे पास में केवल तीन हज़ार रुपये हैं। मैंने उनको तुरंत ही तीन हज़ार रुपये दे दिए। अब रिश्वत लेने का भी डिस्ट्रिक्ट मैनेजर ने एक नया तरीका ढूंढा है। अब ये लोग क्या करते हैं, ये आपसे डायरेक्ट रिश्वत नहीं लेते हैं, मतलब पैसे तो आपसे डायरेक्ट लेंगे और ये बदले में क्या बोलेंगे कि हम आपका इंश्योरेंस कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ पे ये आपसे चार हज़ार रुपये ले लेंगे, पांच ले लेंगे, दस ले लेंगे और उनके बदले में आपका एक हेल्थ इंश्योरेंस कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ पे जो इंश्योरेंस वाला फंडा है ये कुछ नहीं है, केवल और केवल रिश्वत खाने का एक तरीका है, घूसखोरी करने का एक तरीका है। इंश्योरेंस के नाम पे ये डायरेक्ट आपसे रिश्वत लेते हैं ताकि आपको ये ना लगे कि आपने रिश्वत दी है, आपको ऐसा लगे कि आपने इंश्योरेंस कराया है। इस वजह से ये आपसे डायरेक्ट ये नहीं बोलेंगे कि हमें रिश्वत दो, ये बोलेंगे कि आप चार हज़ार रुपये का इंश्योरेंस करा लो, जब तक आप इंश्योरेंस नहीं कराओगे आपकी CSC id approve नहीं होगी। तो यही वो गलती है जो आप लोग करते हैं। आपको क्या करना है, जब भी आप डिस्ट्रिक्ट मैनेजर से मिलने जाते हैं या फिर डिस्ट्रिक्ट मैनेजर जब आपसे मिलने आता है आपके वेरिफिकेशन के लिए, तो आपको वहीं पे तुरंत बात कर लेनी है कि सर आप मुझे पैसे बताइए कि अप्रूवल के लिए मुझे आपको कितना पैसा देना पड़ेगा, कितनी आपको रिश्वत देनी पड़ेगी। रिश्वत नहीं बोलना है उनको, आपको बोलना है कि सर कितना पैसा देना पड़ेगा अप्रूवल के लिए। तो वो एक दो बार हो सकता है कि आपको मना कर दे कि नहीं ये पैसा नहीं देना है, लेकिन एट द एंड वो आपसे बोलेंगे कि ठीक है आप मुझे पाँच हज़ार रुपये दे दो, चार हज़ार रुपये दे दो, छः हज़ार रुपये दे दो, लेकिन आपको ज़्यादा पैसा नहीं देना है, तीन चार हज़ार रुपये से ज़्यादा आपको पैसा नहीं देना है। तो यही गलती है जो आप करते हैं। मैंने ये गलती नहीं की। जब वो मुझसे मिलने आए थे मेरे डिस्ट्रिक्ट मैनेजर, उनको मैंने तुरंत बोल दिया कि सर आप मुझे पैसा बताइए। उन्होंने कहा कि मुझे चार हज़ार रुपये दे दो। मैंने उनको तुरंत ही तीन हज़ार रुपये दे दिए। उसके तीन हज़ार रुपये देने के बीस दिन बाद मेरी जो CSC id है वो अप्रूव हो गई। लेकिन उन बीस दिनों के अंदर मैं अपने डिस्ट्रिक्ट मैनेजर को बीच बीच में कॉल करता रहता था कि सर मेरी CSC id अभी तक अप्रूव क्यों नहीं हुई है, क्योंकि भाई हमने पैसा दिया है और अगर पैसा देने के बाद भी हमारी जो CSC id है वो देर से अप्रूव होती है तो फिर पैसा देने का कोई मतलब नहीं बनता है। तो फाइनली बीस दिन के बाद यानी कि दो मई दो हज़ार बाईस को मेरी CSC id approve हो गई थी। और इस बीच में मैंने उनको अपने सेंटर का फोटो भी सेंड नहीं किया था, यानी कि जो मैंने सेंटर बनाया था उसका फोटो भी मैंने उनके साथ में शेयर नहीं किया था, क्योंकि भाई मैंने पैसा दे दिया था। तो पैसा देने के बाद मेरी बीस दिन के अंदर मेरी CSC id approve हो गई थी। अब दोस्तों ये बातें मैं आपको डिटेल से इसलिए बता रहा हूं क्योंकि आपको वो गलती नहीं करनी है जब डिस्ट्रिक्ट मैनेजर आपसे मिलने आता है या फिर जब आप डिस्ट्रिक्ट मैनेजर से मिलने जाते हैं तभी आपको अपने जो पैसे वैसे की बातें हैं वो उनसे कर लेनी है और इस बात को दिमाग से निकाल देना है कि फ्री में आपकी जो CSC id है वो डिस्ट्रिक्ट मैनेजर अप्रूव कर देंगे। फ्री में आपकी जो CSC id है वो बिल्कुल भी अप्रूव नहीं होगी।
एक दो परसेंट डिस्ट्रिक्ट मैनेजर ऐसे हैं जो रिश्वत नहीं लेते हैं और फ्री में ही आपकी CSC id को अप्रूव कर देते हैं। कुछ भाई मेरे पास में कमेंट करते हैं कि भाई मेरी तो जो आईडी है वो फ्री में अप्रूव हो गई थी और आप कह रहे हो कि आपको पैसा देना है। तो भाई मैं आपको बता दूं कि एक दो परसेंट डिस्ट्रिक्ट मैनेजर ऐसे हैं जो फ्री में आपकी CSC id को अप्रूव कर देते हैं, बाकी के 94 या फिर 98 परसेंट डिस्ट्रिक्ट मैनेजर ऐसे हैं जो रिश्वत लेते हैं। तो आप इस तरीके के पागलपन वाले जो कमेंट है ये मत किया करो कि आप तो रिश्वत को बढ़ावा दे रहे हो, हमारे तो CSC id बिल्कुल फ्री में अप्रूव हो गई थी। तो इस तरीके के कमेंट प्लीज आप मत किया करो। तो यहाँ पे आपका जो सवाल था या फिर यहाँ पे आपकी जो शिकायत थी कि मुझे तो एक साल हो गया है CSC id को अप्लाई किए हुए लेकिन अभी तक वो अप्रूव नहीं हुई है, या फिर मुझे तो आठ महीने हो गए हैं, या फिर मुझे तो छः महीने हो गए हैं लेकिन अभी तक मेरी CSC id approve नहीं हुई है, तो आपको क्या करना है, आपको अपने डिस्ट्रिक्ट मैनेजर को कॉल करना है। कॉल करने के बाद उनसे आपको मिलना है, कॉल पे पैसों की बात नहीं करनी है, डायरेक्ट उनको आपको मिलना है और मिलने के बाद उनको आपको बोलना है कि सर जो भी आपकी फीस वगैरह है वो मुझे बता दीजिए और जो मेरी CSC id है उसको अप्रूव कर दीजिए। तो जो भी वो पैसा लेता है दो हज़ार रुपये तीन हज़ार रुपये उसको आपको दे देना है और देने के बाद एक महीने के अंदर अंदर आपकी जो CSC id है वो अप्रूव हो जाएगी, इस बात की मैं गारंटी लेता हूं। तो फाइनली ये थी मेरी स्टोरी कि कैसे मैंने डेढ़ महीने के अंदर अपनी CSC id को अप्रूव किया था। और अगर आप भी इसी तरीके को फॉलो करते हैं जो तरीका मैंने फॉलो किया था, जब आप डिस्ट्रिक्ट मैनेजर से मिलो तो तुरंत उनसे आप अपनी पैसे वैसे की बात कर लो, क्योंकि सभी डिस्ट्रिक्ट मैनेजर पैसे लेते हैं, उनको आपको पैसे देना है और जैसे आप पैसे दे दोगे तो आपकी भी मेरी तरह ही डेढ़ महीने के अंदर आपकी CSC id approve हो जाएगी। आशा करता हूं कि ये स्टोरी सुनने के बाद आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि आपकी जो CSC id है वो अभी तक अप्रूव क्यों नहीं हुई है और अब आपको आगे क्या करना है अपनी CSC id को अप्रूव कराने के लिए। अब दोस्तों यहाँ पे जो आप सभी के कॉमन से सवाल रहते हैं उनका मैं आपको जवाब दे देता हूं। तो सबसे ज्यादा जो सवाल मुझसे पूछा जाता है कि भाई मेरे गांव में एक CSC सेंटर पहले से है या फिर मेरे गांव में दो CSC सेंटर पहले से हैं, तो क्या मैं भी CSC सेंटर ओपन कर सकता हूं? तो भाई मैं आपको बता दूं मेरे गांव में चार CSC सेंटर है और पांचवा मेरा CSC सेंटर है, तो मेरे गांव में टोटल पांच CSC सेंटर है। अब दोस्तों ये डिपेंड करता है आपके गांव के क्षेत्रफल पर, यानी कि आपके गांव कितना बड़ा है और आपके गांव में कितनी पॉपुलेशन है, यानी कि कितने लोग रहते हैं, तो उस हिसाब से CSC सेंटर दिए जाते हैं। मेरे गांव में पांच CSC सेंटर है, पांचवा मेरा है। तो आशा करता हूं कि सवाल का जवाब आपको मिल गया होगा। अब बात कर लेते हैं दूसरे सवाल की, और ये जो दूसरा सवाल है ये भी सबसे ज्यादा पूछा जाता है। और दूसरा सवाल ये है कि सर मैंने CSC id के लिए अप्लाई कर दिया है लेकिन मेरे पास में फिलहाल CSC सेंटर नहीं है, तो क्या मेरी CSC id approve हो जाएगी या फिर अप्रूव नहीं होगी, या फिर किस तरीके से मैं अपनी CSC id को अप्रूव करा सकता हूं। तो भाई मैं आपको बता दूं, वैसे तो इस सवाल का जवाब आपको मिल गया होगा और इस सवाल का जवाब मैंने आपको पिछले वीडियो में भी दिया था, लेकिन उसके बाद भी आप सभी के कमेंट आ रहे थे। तो मैं आपको बता दूं कि आप अपने डिस्ट्रिक्ट मैनेजर को पैसा दे के अपनी CSC id को अप्रूव करा सकते हैं, लेकिन आपको एक बात का ध्यान रखना है कि अप्रूव कराने के बाद जैसे आपको CSC id मिल जाती है उसके बाद आपको अपना सेंटर ओपन करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि आपने CSC id ले ली उसके बाद आप अपना सेंटर ओपन ना करो, आपको CSC मिलने के बाद अपना CSC सेंटर ओपन करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप CSC id पर काम नहीं करोगे तो आपकी जो CSC id है उसको बंद कर दिया जाएगा। तो स्टार्टिंग में अगर आपके पास में पैसा नहीं है CSC सेंटर ओपन करने का, तो डिस्ट्रिक्ट मैनेजर को आप थोड़ा बहुत पैसा देके अपने CSC id को ले सकते हैं। लेकिन CSC id मिलने के बाद आपको CSC सेंटर जरूर ओपन करना पड़ेगा और CSC id पर काम करना पड़ेगा। अब दोस्तों डिस्ट्रिक्ट मैनेजर को कितना पैसा देना पड़ेगा, ये भी सवाल एक पैदा हो जाता है कि भाई कितना पैसा देना पड़ेगा। तो भाई मैं आपको बता दूं कि ये टोटली डिपेंड करता है आपके डिस्ट्रिक्ट मैनेजर पर कि वो आपसे कितना पैसा लेता है। कुछ डिस्ट्रिक्ट मैनेजर आठ हज़ार रुपये लेते हैं, कुछ दस हज़ार रुपये लेते हैं, कुछ बारह लेते हैं, कुछ पंद्रह लेते हैं, कुछ बीस भी लेते हैं। तो ये टोटली डिपेंड करता है आपके डिस्ट्रिक्ट मैनेजर पर और आपकी कन्वेंसिंग पावर पर। कितने कम पैसे पे आप अपने डिस्ट्रिक्ट मैनेजर को कन्विंस कर लेते हैं, ये टोटली आप पे डिपेंड करता है। तो आशा करता हूं कि ये जो सवाल है इसका जवाब आपको मिल गया होगा। अगर आपके पास में स्टार्टिंग में पैसा नहीं है तो आप डिस्ट्रिक्ट मैनेजर को पैसा देके अपनी CSC id को अप्रूव करा सकते हैं। लेकिन अगर मैं अपनी पर्सनल सलाह दूं तो मेरी पर्सनल सलाह ये है कि जितना पैसा आप अपने डिस्ट्रिक्ट मैनेजर को देते हैं उतने पैसे में आप अपने CSC सेंटर को ओपन कर सकते हैं। अगर आपके पास में ऑलरेडी कंप्यूटर है, लैपटॉप है और आपके पास में शॉप वगैरह है, तो अगर आप डिस्ट्रिक्ट मैनेजर को आठ हज़ार रुपये देते हैं तो उसमें दो हज़ार रुपये, तीन हज़ार रुपये और डाल करके अपना एक प्रिंटर खरीद सकते हैं। और अगर आपके पास में केवल लैपटॉप है और प्रिंटर है तो आपका काम बन जाएगा। उसके बाद पाँच सौ, पाँच सौ, छः सौ रुपये खर्च करके आपको अपनी शॉप का बैनर बनवा लेना है। उसके बाद उस बैनर को अपने शॉप के बाहर लगा देना है, आपका सेंटर बन के रेडी हो जाएगा। अगर आपके पास में लैपटॉप है तो कुल आपका पंद्रह हज़ार रुपये का खर्चा है, पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर अंदर आपका CSC सेंटर तैयार हो जाएगा। आपको एक प्रिंटर खरीदना है और आपको अपने सेंटर का एक बैनर बनवाना है और आपका जो सेंटर है वो रेडी हो जाएगा। उसके बाद आपको डिस्ट्रिक्ट मैनेजर को इतना पैसा देने की जरूरत नहीं है, कहने का मतलब आपको आठ दस हज़ार रुपये देने की जरूरत नहीं है। उसके बाद आपको केवल दो से तीन हज़ार रुपये देने पड़ेंगे अपनी CSC id को अप्रूव कराने के लिए। और जैसे आपकी CSC id approve हो जाती है उसके बाद आप अपनी CSC id पर काम कर सकते हैं। तो आशा करता हूं कि इस सवाल का जवाब भी आपको मिल गया होगा। दोस्तों आपके जितने भी डाउट थे, जितने भी सवाल थे वो सभी क्लियर हो गए होंगे। आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो डेफिनेटली यार वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और अगर आप चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो घंटा बजा के करना। फेसबुक पर वीडियो देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर कर देना। और भाई अगर आपको आठ महीने हो चुके हैं, CSC id approve नहीं हुई है, तो भाई आप अपने डिस्ट्रिक्ट मैनेजर से बात करके उनको पैसा वैसा दे के अपनी CSC id को अप्रूव करा लो, मस्त सेंटर ओपन करो और काम करो।